अब यहाँ पर आपको क्या काम करना है, मेल मर्ज के अंदर ही अपडेट लेवल का एक ऑप्शन मिलेगा। आप इस पर जैसे ही एक बार क्लिक करेंगे तो दोस्तों इस तरीके से आप MS Word में automatic id card को जनरेट कर सकते हो। केवल एक क्लिक में ही ढेर सारे id card बना सकते हो। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको Excel ओपन करना है और Excel के अंदर जिन भी स्टूडेंट की आप id card बनाना चाहते हो उन सभी स्टूडेंट का नाम, उनके फादर का नाम, उनकी डेट ऑफ बर्थ, कौन सा कोर्स कर रहे हैं, मोबाइल नंबर, एड्रेस, इसके अलावा जो भी आप id card में डिटेल देना चाहते हो उन सभी के नाम से यहाँ पर डिटेल बना लेनी है, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर दिखाया है, स्क्रीन पर आप देख सकते हो। ये डिटेल मैंने पहले से ही बना ली है। अभी आपको क्या काम करना है, अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो सेम यही डिटेल जो है आपको Excel में बना लेनी है। Excel में ये सब का सब डेटा बना लेने के बाद जिन भी स्टूडेंट का आप id card बनाना चाहते हैं उन सभी का डेटा इस तरीके से बना लेने के बाद आपको इस फाइल को सेव करना होगा। तो यहाँ पर आप जो है इस पर क्लिक करके सेव पर क्लिक करेंगे या फिर कंट्रोल के साथ एस बटन दबाएंगे तो इस तरीके से सेव करने की विंडो आ जाएगी। अब जहां पर भी आप इसे सेव करना चाहते हैं, जैसे कि हम डेस्कटॉप पर इसे सेव कर देते हैं, id card के नेम से इसे सेव कर देते हैं और सेव पर क्लिक करते हैं। ये जो है हमारा डेस्कटॉप पर सेव हो गया है। इतना काम आपको Excel में कर लेना है। अब यहाँ से बाहर आ जाना है। इसके बाद जो है आपको MS Word को ओपन करना है और MS Word के अंदर एक id card को डिजाइन करना है। कैसे करना है वो आगे मैं आपको बता दूंगा। केवल आपको एक ही id card को डिजाइन करना है, उसके बाद ऑटोमेटिक आपका जो है सबका सब id card बन जाएगा। चाहे आप 10 बनाना चाहो, 20 बनाना चाहो, 50 बनाना चाहो, चाहे जितना भी id card आप बनाना चाहो, केवल एक क्लिक के अंदर ही आप बहुत सारे id card बना पाओगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या काम करना है, इंसर्ट पे क्लिक करना है, टेबल पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो कॉलम लेने हैं और पांच रो लेनी है, ठीक है। ए फोर साइज के पेपर में आप टोटल दस id card बना लोगे। तो यहाँ पर हम जो है पाँच इस साइड बनाएंगे, पाँच इस साइड, टोटल दस बनाएंगे। आप इससे भी ज़्यादा बना सकते हो, लेकिन जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो पहले दस की ही प्रैक्टिस करिए। टेबल बनाने के बाद जो है आपको क्या काम करना है, इस टेबल को पूरा पूरा सेलेक्ट करना है। टेबल को सेलेक्ट करने के लिए बस आप इस पर क्लिक करिए, टेबल सेलेक्ट हो जाएगी। या फिर आप इसके अंदर क्लिक करके कंट्रोल ए बटन को प्रेस कर दीजिए, पूरी टेबल सेलेक्ट हो जाएगी। या फिर जो है आप इसके अंदर क्लिक करके माउस का लेफ्ट बटन दबा करके ड्रैग करेंगे तो भी टेबल सेलेक्ट हो जाएगी। किसी तरीके से आपको आकर के टेबल को सिलेक्ट करना है। इसके बाद जो है लेआउट टैब पर क्लिक करना है। ध्यान आपको ये देना है कि जब आपकी टेबल सेलेक्ट रहेगी तभी जो है ये लेआउट टैब खुलेगा। अब हाइट में आपको क्लिक करना है और इसको डिलीट करके दो लिखना है और विड्थ में आपको क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करके थ्री पॉइंट सेवन लिखना है। इसके बाद जो है इस तरीके से आप देखोगे बॉक्सेस बन जाएंगे। इन्हीं बॉक्स के अंदर हमको केवल एक id card को बनाना होगा। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, जब आप ये बॉक्स बनाओगे तो नीचे की साइड में आओगे, अगर आपका बॉक्स जो है अगले पेज पर चला जा रहा है जैसा कि आप देख सकते हो, तो इसको आपको एक ही पेज पर एडजस्ट करना होगा, ठीक है। एडजस्ट कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर क्लिक करके पूरी टेबल सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद ये जो आपको मार्जिन दिखाई दे रहा है, ये जो रूलर, इसको पकड़ करके थोड़ा सा ऊपर की साइड में इस तरीके से खींचेंगे तो ऊपर की साइड में एडजस्ट होगा। इसी तरीके से जो है आप नीचे की साइड में थोड़ा सा आने के बाद जब आप नीचे वाली मार्जिन को खींचेंगे, ये वाली जो मार्जिन है थोड़ा सा आप इसे नीचे खींचिए इस तरीके से और यहाँ तक लाने के बाद छोड़ दीजिए, तो जो नीचे वाले पेज पर आपका जो बॉक्स जा रहा था वो एक ही पेज पर एडजस्ट हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए एक ही पेज पर हमारा एडजस्ट हो गया है। यहाँ पर आपको एक और चीज़ का ध्यान देना है कि इधर ज़्यादा मार्जिन छूटी है, इधर कम छूटी है, तो हम इस बॉक्स के अंदर डबल क्लिक करेंगे, ये वाला प्लस वाला आइकन आ जाएगा, इसको पकड़ करके हम जो है खींच देंगे इधर, तो इस तरीके से जो है ये इधर आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो बॉक्स बना है इसको पकड़ करके इधर खींचिए, अगर ये नहीं आ रहा है तो आप इस तरीके से पकड़ खींचिए, एक दो बार ट्राई करेंगे तो आप जो है इस बॉक्स को इधर जो है सेट कर पाएंगे कुछ इस तरीके से। ये जो नोड बना हुआ है ना प्लस जैसा, इसी को पकड़ करके आपको इधर उधर खींचना है। अब जो है आपको इसके अंदर एक id card को डिजाइन करना होगा, तो हम एक बॉक्स के अंदर जो है id card को डिजाइन करेंगे, बाकी सारे के सारे बॉक्स जो है ऑटोमेटिक फिल हो जाएंगे। जिसके लिए हम जो है इंसर्ट पे क्लिक करके यहाँ पे शेप पे क्लिक करके ये वाला शेप सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके कुछ इस तरीके से जो है हम एक शेप ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके इसको सेंटर कर लेंगे, बिल्कुल इस बॉक्स के सेंटर में रहेगा। इसके अंदर जो है हम शेप फिल पर क्लिक करके ये वाला कोई एक डार्क कलर ले लेंगे, आपकी मर्जी है, आप जो भी कलर रखना चाहो शेप के अंदर भर सकते हो। शेप आउटलाइन के अंदर क्लिक करेंगे, नो आउटलाइन कर लेंगे और इसको जो है थोड़ा सा इस तरीके से बड़ा कर लेंगे, ठीक है, इतना। अब जो है इसके अंदर हम जो है अपनी संस्था का नाम लिखेंगे, जिसके भी नाम से आपका स्कूल है या फिर जो है इंस्टीट्यूट है, जिसके भी नाम से आप id card बनाना चाहते हो वो संस्था का नाम लिखना है, ठीक है। जिसके लिए जो है हम दोबारा से टेक्स्ट बॉक्स लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ करेंगे और इसके अंदर जो है अपनी संस्था का नाम लिखेंगे, जो भी आपकी संस्था है। मैंने जो है यहाँ पर आशा कंप्यूटर एकेडमी लिख दिया है, आपकी जो भी संस्था है आप उसका नाम लिखेंगे। इसके बाद इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर होम टैब पे जाएंगे और यहाँ पर आपको जो है लाइन स्पेसिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके रिमूव बिफोर वाले पे एक बार क्लिक कर देंगे और आफ्टर वाले पे एक बार क्लिक कर देंगे, तो जो ऊपर नीचे का स्पेस रहेगा वो ऑटोमेटिक हट जाएगा। इसके बाद यहाँ पर सेंटर पे क्लिक करेंगे और इसका साइज जो है अपने अकॉर्डिंग जितना आप रखना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं। हम इसे इतना रहने देते हैं और इसे थोड़ा सा बोल्ड कर देते हैं। अभी आप देखोगे नीचे छिप रहा है तो नीचे हम जो है इस तरीके से इसको खींच देंगे तो छिपेगा नहीं। संस्था का नाम लिखने के बाद जो है आपको इसे उठा करके इसके ऊपर एडजस्ट करना होगा, तो हम इस तरीके से इसके ला करके इस पर एडजस्ट कर देंगे। तो अभी आप देखोगे कि जो हमने संस्था का नाम लिखा है वो पूरी तरीके से छिप रहा है पीछे वाला बैकग्राउंड, और इसके अंदर भी बैकग्राउंड आ रहा है, यानी ये जो हमने टेक्स्ट बॉक्स लिया है इसके अंदर बैकग्राउंड है। तो इसको हम जो है हटाएंगे, जिसके लिए हम फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, शेप फिल पे क्लिक करेंगे, नो फिल कर देंगे।
और यहाँ से आउटलाइन भी नो कर देंगे तो बैकग्राउंड में से कलर हट जाएगा। लेकिन ये जो कलर है ये ब्लैक है जो कि ज़्यादा दिख नहीं रहा है, जिसकी वजह से हम इसका कलर जो है वाइट करेंगे। तो इसके लिए हम होम टैब पर क्लिक करेंगे, यहाँ से क्लिक करके वाइट कलर सेलेक्ट करेंगे। जब ये टेक्स्ट सेलेक्ट रहेगा टेक्स्ट बॉक्स तभी ये कलर चेंज होगा, इतना आपको ध्यान देना है, ठीक है। और जो कीबोर्ड में एरो बटन होते हैं उनकी मदद से अभी भी जो है हम इसको ऊपर नीचे दाएं बाएं कर सकते हैं और यहाँ से जो है हम इसे सेंटर भी कर सकते हैं। ये हमारी मेन हेडिंग हो गई है। अब हम नीचे की साइड में लिखेंगे संस्था का एड्रेस, जिसके लिए जो है हम इसी टेक्स्ट बॉक्स की एक कॉपी बना लेंगे। तो हम जो है कंट्रोल बटन को दबा के रखेंगे, प्लस जैसा हमारा जो है माउस पॉइंटर बन जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। नीचे की साइड में इस तरीके से ड्रैग कर देंगे तो हमारा जो है एक टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पर बन जाएगा। इस, इसके अंदर जो है वाइट कलर से ये लिखा हुआ है, जिसकी वजह से दिखाई नहीं दे रहा है। तो हम इसे जो है सबसे पहले कलर को चेंज कर लेते हैं कुछ इस कलर का, और इसके बाद जो है हम इसमें संस्था का एड्रेस टाइप करेंगे, जिसके लिए हम इसे डिलीट करेंगे। संस्था का एड्रेस लिखने के बाद आप इस टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से जो भी कलर रखना चाहें आप वो कलर रखेंगे और इसका साइज़ जो है थोड़ा सा छोटा कर लेंगे इतना। मैं जो है इसका साइज़ और छोटा करके ये टेक्स्ट बॉक्स भी छोटा कर देता हूँ। ये इतना साइज़ हम करेंगे, अगर छिप रहा है तो थोड़ा सा साइज़ अब बढ़ा लीजिएगा। और इसके बाद जो है इसको उठा करके हम इसके ऊपर इस तरीके से रख देंगे, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में अगर आप करना चाहो तो फॉर्मेट पे क्लिक करके, अलाइन पे क्लिक करके सेंटर पे क्लिक कर दोगे, बिल्कुल सेंटर में हो जाएगा। थोड़ा सा हम जो है इस शेप को नीचे की साइड में बढ़ा लेंगे ताकि एड्रेस जो है इस शेप के अंदर दिखाई दे। तो अभी मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा है। ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है इसको आप जो है हटा सकते हो। एफ सेवन प्रेस करिए, इग्नोर ऑल कर देंगे तो ये जो भी लाइन थी वो सबकी सब लाइन जो है नीचे जो रेड वाली लाइन आ रही थी स्पेलिंग वाली वो हट जाएंगी। इतना करने के बाद जो है अब हमें यहाँ पर एक लोगो लगाना है। तो जो भी आपकी संस्था का लोगो है आप चाहे तो यहाँ पर लोगो लगा सकते हैं, वरना इसे छोड़ भी सकते हैं। तो हम यहाँ पर लोगो लगा ही लेते हैं। हम पिक्चर पे क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी हमने लोगो रखा है उसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद लोगो इस तरीके से आ जाएगा। अब जो है यहाँ पर टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करके इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लेंगे तो लोगो जो है ऊपर आ जाएगा। ये जो नोड बने हैं इन नोड की मदद से जो है हम इस लोगो को जो है छोटा करेंगे, ठीक है। जितना मर्जी हम छोटा करना चाहें वो हम इसी से ही छोटा करेंगे, यहाँ पर ला करके फिर रख देंगे। अभी आप देखोगे ये राउंड में नहीं आ रहा है, तो हम जिसके लिए जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है राउंड सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद जो है पिक्चर बॉर्डर में नो बॉर्डर कर देंगे तो बिल्कुल राउंड में जो है इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और आप चाहो तो अभी भी इसको थोड़ा बहुत छोटा वगैरह कर सकते हो। अब हमें जो है नीचे की साइड में जो है हेडिंग्स लिखनी है, जैसे name, father's name, date of birth, mobile number, address, course, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर लिखनी है। तो जिसके लिए ये देखिए, ये देखिए कर्सर जो टिमटिमा रहा है ना, इसी को हमको नीचे लेकर आना है। तो अभी अगर मैं इंटर बटन दबाऊंगा तो देखिए इस तरीके से नीचे आ रहा है, ठीक है। तो हमें क्या काम करना होगा, मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। हमें इंड बटन को सबसे पहले दबाना है। कीबोर्ड में देखिए एरो बटन के ठीक ऊपर जो है इंड बटन होगा, उसे दबाने के बाद आप जो है एंटर बटन दबाएंगे तो वो नीचे नहीं आएगा, बल्कि कर्सर सिर्फ आपका नीचे आएगा, जैसा कि आप देख सकते हो, ठीक है। आपको समझ में आया कर्सर कैसे नीचे आया? जब यहाँ पर रहेगा ना तो आप इंड बटन दबाइएगा, वो इंड में चला जाएगा।
इसके बाद एंटर बटन दबाइएगा तो नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से नीचे ला देना है आपको। अब यहाँ पर आपको हेडिंग बनानी है नेम की, इसके बाद स्पेस दबा करके नीचे वाली हेडिंग बनानी है फादर नेम की, और फिर ट्रॉफी का यस लगाएंगे और इसके बाद नेम लिख देंगे। फिर स्पेस बटन दबा करके नीचे हमको हेडिंग बनानी है डेट ऑफ बर्थ की, और इसके बाद जो है फिर से स्पेस बटन दबा करके नीचे हमको हेडिंग बनानी है मोबाइल नंबर की, या फिर हम जो है कोर्स की हेडिंग बना लेते हैं यहाँ पर कोर्स की। इसके बाद जो है मोबाइल नंबर की, ठीक है, मोबाइल नंबर, और इसके बाद जो है एड्रेस की, ठीक है। इसी तरीके से आपको भी जो है हेडिंग बना लेनी है, ठीक है, जो भी आप id card में रखना चाहते हो। इतना करने के बाद जो है अब आपको जो है यहाँ पर क्लिक करना है, स्पेस बटन दबाना है। स्पेस बटन दबाइएगा, अगर आप टैब बटन दबाते हो तो आप अगले वाले जो है बॉक्स में चले जाओगे, इतना आपको ध्यान देना है, ठीक है। स्पेस बटन दबाते हुए आपको यहाँ पर आना है, क्लोन का सिंबल बना लेना है। इसी तरीके से इस वाले पे आना है, स्पेस बटन दबा करके बिल्कुल सीध में आकर के क्लोन का सिंबल बना लेना है इस तरीके से। इसके बाद जो है अगले में अब आपको आना है, स्पेस बटन दबा करके बिल्कुल सीध में ही आपको आकर के क्लोन का सिंबल जो है इस तरीके से आपको बना देना है, ठीक है। इसके बाद जो है फिर अगले वाले में आकर के यहाँ पर भी आपको क्लोन का सिंबल इस तरीके से बना देना है, सभी में कर देना है, ठीक है। जितना भी आपने हेडिंग बनाया है सभी हेडिंग में आपको जो है इस तरीके से क्लोन का सिंबल बना देना है, ठीक है। इससे काफ़ी अच्छा लगेगा। यहाँ पर भी हम जो है बना लेते हैं एड्रेस वाले में भी, तो हमारा जो है सभी में क्लोन का सिंबल बन गया है, ठीक है। सभी में जो है बाहर की साइड में क्लिक करके एक एक जो है स्पेस बना लेंगे हम लोग, एक एक स्पेस। तो इस तरीके से हमारा ये भी कंप्लीट हो जाएगा। अब हमें क्या काम करना है, यहाँ पर एक जो है फोटो लगाने के लिए शेप को इंसर्ट करना है। शेप को इंसर्ट करने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है शेप पर जा करके ये वाला जो है राउंडेड रेक्टेंगल का जो शेप है इसे लेंगे और यहाँ पर जो है इस तरीके से बना देंगे फोटो इंसर्ट करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से बना देंगे। अब ये जो है हमारा फॉर्मेट लगभग तैयार हो गया है। इसे थोड़ा सा बोल्ड हम लोग कर देते हैं, इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे बोल्ड पे क्लिक कर देंगे, बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या काम करना है, ये जो हमने फॉर्मेट बनाया है, एक फॉर्मेट तो हमने तैयार कर दिया है, यही फॉर्मेट जो है हमें सभी में अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले मुझे लगता है एक चीज़ हम लोग भूल रहे हैं, यहाँ पर id card लिखना, ठीक है। तो यहाँ पर हम id card लिखेंगे, तो इस, इसके लिए हम इस टेक्स्ट बॉक्स की एक कॉपी बना लेंगे। तो जब आप टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करोगे तो कंट्रोल बटन दबाओगे तो आपका माउस पॉइंटर इस तरीके से बन जाएगा, या फिर आप टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करिए, कंट्रोल डी बटन दबाइए, कंट्रोल डी बटन दबाओगे तो एक इसकी जो है डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी। अब जो है आप इसको इसके अंदर लिख देना है id card. क्या लिखना है, id card. लिखने के बाद जो है आप इसको इसका साइज जो है थोड़ा सा छोटा कर देना है, इधर से भी हम लोग छोटा कर देंगे। और इसको जो है जो कीबोर्ड में एरो बटन है उसकी मदद से जो है बिल्कुल ऊपर इस तरीके से एडजस्ट करेंगे। फॉर्मेट पे क्लिक करके इसको अलाइन कर लेंगे, बिल्कुल सीध में रहेगा, ठीक है। इतना लिखने के बाद इसके अंदर हम जो है एक बैकग्राउंड शेप देंगे, जिसके लिए हम इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से जाकर के ये वाला शेप ले लेंगे, राउंडेड रेक्टेंगल, और यहाँ पर आने के बाद कुछ इस तरीके से इस पर बनाएंगे, ठीक है। ये इतना हम लोग बना लेंगे। बनाने के बाद जो है इसके अंदर हम शेप फील पे जाकर के कलर दे देंगे ग्रीन, आउटलाइन का कलर जो है हटा देंगे, और इसको जो है एरो मदद से, जो कीबोर्ड में एरो बटन है उसकी मदद से ऊपर नीचे दाएं बाएं सेट करेंगे, और फॉर्मेट पे जाकर के सेंड टू बैक पर क्लिक कर देंगे तो बैक बैकग्राउंड की साइड में चला जाएगा और अलाइन पे क्लिक करके सेंटर कर देंगे तो बिल्कुल सेंटर में हो जाएगा, ठीक है। अब id card को सेलेक्ट करेंगे, इसका कलर वगैरह अगर आप चेंज करना चाहो तो अभी भी आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर क्लिक करके हम वाइट रख लेंगे जो कि मेरे ख्याल से सही है। और इसमें जो है जो रेड लाइन आ रही है उसको जो है हम क्लिक करके यहाँ पर इग्नोर कर देंगे। राइट क्लिक करके इग्नोर कर सकते हो या फिर F7 button दबा करके भी इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अब जो है हमारा कंप्लीट id card का जो डिज़ाइन है, जो फॉर्मेट है वो तैयार हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हमें क्या काम करना है, ये ही फॉर्मेट जो है सभी में अप्लाई करना है, ठीक है। जिसके लिए जो है हमें सबसे पहले मेलिंग टैब पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट मेल मर्ज का, आप इस पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लेबल्स का, तो आपको लेबल्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर जो भी सेटिंग आ रही है वन बाई टू लीटर करके, बिल्कुल यही सेटिंग रहने देनी है। यहाँ पर कुछ भी छेड़खानी आपको नहीं करनी है, बस आपको ओके पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर कुछ इस तरीके से एक मैसेज आएगा, आपको फिर से ओके पर क्लिक करना है। जो भी आपने फॉर्मेट बनाया होगा, जो कुछ भी बनाया होगा वो सबका सब जो है यहाँ से डिलीट हो जाएगा, ऑटोमेटिक जो है इस तरीके से ब्लैंक पेज आ जाएगा। आपको यहाँ पर घबराना नहीं है, बस एक बार कंट्रोल जेड बटन को प्रेस करना है। कंट्रोल जेड बटन जैसे ही आप प्रेस करोगे तो बिल्कुल जैसा था पहले आपका बिल्कुल वैसा ही आ जाएगा, ठीक है। घबराना नहीं है, बिल्कुल कंट्रोल जेड एक बार क्लिक कर दोगे तो बिल्कुल वैसा ही आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या काम करना है, मेल मर्ज के अंदर ही अपडेट लेवल का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर जैसे ही एक बार क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है ये वाला फॉर्मेट सभी में जो है अपडेट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो दस हमने यहाँ पर id card का फॉर्मेट तैयार किया था, दसों में जो है ऑटोमेटिक एक क्लिक से ही जो है यहाँ पर फॉर्मेट जो है हमारा तैयार हो गया है। केवल हमने एक फॉर्मेट तैयार किया और एक क्लिक के अंदर ही नौ फॉर्मेट और भी तैयार हो गए। इसी तरीके से अगर आप हजार फॉर्मेट सौ फॉर्मेट बनाना चाहते हो तो सेम इसी तरीके से आपको बना करके अपडेट लेवल पर जैसे ही आप क्लिक करोगे एक ही बार में सभी का जो है फॉर्मेट तैयार हो जाएगा। अब जो हमने Excel की फाइल को सेव किया था जिसमें हमने स्टूडेंट का डेटा लिखा था उसको बारी बारी से यहाँ पर जो है हमें लाना होगा, जिसके लिए जो है ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है सिलेक्ट रिसिपेंट का, आप ये देख सकते हो स्टार्ट मेल मर्ज के ठीक ऊपर मिलेगा आपको ये सिलेक्ट रिसिपेंट, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट पर आपको क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपने वो फाइल को सेव किया था उसे सेलेक्ट करना है। तो हमने डेस्कटॉप पे सेलेक्ट किया था, Excel की फाइल थी जिसका आप प्रीव्यू भी देख सकते हो, तो इसी फाइल को आपको सेलेक्ट करना है Excel की फाइल को और ओके पर क्लिक करना है ओपन पर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जो भी सेटिंग आ रही है उसको वैसे ही रहने देना है, यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है, इतना काम आपको कर देना है, ठीक है। सिलेक्ट रेसिपेंट पर क्लिक करके आपको जो है Excel की फाइल को ही सिलेक्ट करना है, इतना आपको ध्यान देना है। सिलेक्ट करने के बाद जो है अब आपको जो है यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आना है इंसर्ट मेल मर्ज पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए जो भी आपने Excel की फाइल में हेडिंग बनाई थी, नाम, father name, date of birth, course, mobile number, वो सारी की सारी हेडिंग जो है यहाँ पर आ रही है। तो यहाँ पर आपको क्या काम करना है, नेम वाले के सामने नेम वाले मर्ज को जो है इंसर्ट कराना है। फादर्स नेम वाले में फादर्स नेम को, डेट ऑफ बर्थ में डेट ऑफ बर्थ को, ठीक है। तो बारी बारी से आप इस पर क्लिक करिएगा, आ जाएगा। फिर अगले पे क्लिक करके अगला वाला जो हेडिंग है आपको लेनी है। फिर जो है डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ को लेनी है। फिर इसके बाद जो है कोर्स पे क्लिक करके कोर्स को लेना है और इसी तरीके से हम जो है यहाँ पर क्लिक करके मोबाइल नंबर को भी ले लेंगे और या फिर यहाँ पर भी क्लिक करके आप मोबाइल नंबर को ले सकते हो। यहाँ पर क्लिक करके आप जो है एड्रेस को ले लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से सभी को हमको ले लेना है। ये बोल्ड नहीं है तो इसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करके थोड़ा सा बोल्ड कर देंगे कुछ इस तरीके से। अब जो है हमने सभी फील्ड को यहाँ पर इंसर्ट करा लिया है। जो भी हमने Excel की फाइल के अंदर हेडिंग बनाई थी उन सभी हेडिंग को हमने यहाँ पर इंसर्ट करा लिया है। अब हमें क्या काम करना है, सभी फील्ड को इंसर्ट कराने के बाद अपडेट लेवल पर एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो देखोगे जो भी आपने यहाँ पर हेडिंग बनाई थी वो सभी में जो है आ गई है, देख सकते हो। सभी में जो है हेडिंग जो है अप्लाई हो चुकी है, देख सकते हो, ठीक है। एक ही क्लिक के अंदर सभी में हेडिंग अप्लाई हो चुकी है। अब आपको क्या काम करना है, फिनिश मर्ज पे क्लिक करना है। कुछ नहीं करना है, यहाँ पर फिनिश मर्ज पे आपको क्लिक करना है। एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पर आपको क्लिक करना है, यानी कि जो भी आप बनाए हो id card अलग अलग सभी का बन जाए। इसके लिए हम पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ऑल पे सेलेक्ट रहने देंगे, ओके पर क्लिक कर देंगे। एक नई MS Word की फाइल इस तरीके से खुल जाएगी, देख सकते हो पीछे दूसरी फाइल है और ये दूसरी फाइल है। और आप देखोगे Excel की फाइल के अंदर जो भी हमने स्टूडेंट का डेटा बनाया था उन सभी स्टूडेंट के नाम से यहाँ पर जो है अलग अलग id card बन गए हैं। जैसे कि देखोगे ये हरीश के नाम से बन गया है, ये पुष्पा के नाम से, ये गुलाब के नाम से, ये सोनाली के नाम से बना है, ये संजय है और ये मोहन, ये सोनू, वंदना, इसी तरीके से जितने भी मैंने स्टूडेंट का वहाँ पर नाम लिखा था सभी का जो है अलग अलग id card सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक के अंदर ही बन गया है। अब यहाँ पर आपको जो है सभी की बारी बारी से फोटो को ला करके यहाँ पर जो है ऐड करना है। इस शेप के अंदर जो है फोटो लगाने के लिए आप इसे सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद जो है यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेव फील्ड पे और यहाँ पर पिक्चर पे क्लिक करना है स्टूडेंट फोटो के नाम से। और इसके अंदर मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट की फ़ोटो रखी है तो हम बारी बारी से सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम जो है इसको सेलेक्ट करेंगे, इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो फोटो इसके अंदर आ जाएगी। इसी तरीके से हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जा करके पिक्चर पे क्लिक करके वो पिक्चर ले लेंगे। तो इसके अंदर हम ये वाली पिक्चर लेंगे क्योंकि ये लड़की का नाम है तो पिक्चर इसके अंदर आ जाएगी। इसी तरीके से हम जो है इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो है पिक्चर पे जा करके सेलेक्ट करके पिक्चर इसके अंदर फिल कर देंगे। तो देख सकते हो पिक्चर इसके अंदर ऑटोमेटिक फिल हो जा रही है। इसी तरीके से हम इसको भी सेलेक्ट करेंगे, सेव फिल पे जाएंगे, पिक्चर पे जाएंगे और वो पिक्चर सेलेक्ट करेंगे जो हमें पिक्चर को फिल करना है। तो हम ये वाली पिक्चर सेलेक्ट करेंगे। तो बारी बारी से जिस तरीके से मैंने आपको बताया है उसी तरीके से यहाँ पर उन स्टूडेंट की फ़ोटो आपको ऐड कर देनी है, उन स्टूडेंट की फ़ोटो आपको लगा देनी है जिनका आप ये id card बना रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हो सभी स्टूडेंट की मैंने यहाँ पर फ़ोटो लगा दी है, एक एक स्टूडेंट की डबल फ़ोटो हो गई है। इसका कारण ये था कि मेरे पास ज़्यादा स्टूडेंट की फ़ोटो नहीं थी, लेकिन जब भी आप id card बनाएंगे तो अलग-अलग स्टूडेंट की अलग-अलग फ़ोटो यहाँ पर जो है लगानी होगी आपको। अब आपको जो है इसे सेव करना होगा। सेव करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आप लोकेशन देना चाहते हैं वो लोकेशन देने के बाद आप जो है सेव पर क्लिक कर देंगे। ये जो है आपका जो है सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप MS Word में automatic id card को जनरेट कर सकते हो। केवल एक क्लिक में ही ढेर सारे id card बना सकते हो। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।